आज आपको बताएंगे वीएफएस के बारे में कि कौन सी कंट्री ने अपनी प्रोसेसिंग की अपडेट दे दी है, कि कौन सी कंट्री स्टार्ट कर रही है अपनी एप्लीकेशन। और बात करें ऑस्ट्रेलिया, यूएसए और बहुत सारी कंट्रियों ने शुरुआत कर दिया। तो आज आपको फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि टूरिस्ट वीज़ा के लिए कौन सी कंट्री ने शुरुआत कर दी है, वर्क वीज़ा के लिए, स्टूडेंट वीज़ा के लिए, फैमिली यूनियन वीज़ा के लिए, या आप अपने रिलेटिव से मिलना चाहते हो या अपने स्पाउस को बुलाना चाहते हो तो कौन-कौन सी कैटेगरी शुरुआत हुई है। आज आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देंगे कि कौन सी एप्लीकेशन आप प्रोसेस कर सकते हो, तो उसके लिए आप फुल वीडियो देखो। और साथ में आपको बताएंगे कि किस किस के सक्सेस रेट बहुत अच्छे आ रहे हैं। बात करें तुर्की की, ब्राज़ील की और यूक्रेन की, यूके की, तो किस किस कंट्रीज़ के कितने परसेंट सक्सेस रेट आ रहे हैं। तो आज आपको फुल इन्फॉर्मेशन देंगे कि कौन सी कंट्री के लिए आप भी आप वीज़ा लगाओगे, आपकी फाइल स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपकी फाइल वीक है, बट वीज़ा के सक्सेस रेट बहुत अच्छे आ रहे हैं, बट डॉक्यूमेंटेशन जेन्युइन लगाना गाइस, ये गलती मत कर देना, फेक डॉक्यूमेंट्स लगाओ। फेक डॉक्यूमेंट्स लगाओगे तो डेफिनेटली आप पाँच साल के लिए बैन हो सकते हो। तो आपके डॉक्यूमेंट्स कम भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आप किसी कंट्री में रिजेक्ट हो तो एम्बेसी को बताओ बिल्कुल हमारा रिजेक्शन हुआ, तो इसमें आपका प्लस पॉइंट होता है। ऐसा नहीं आप बात छुपाओगे तो बिल्कुल आपके लिए बहुत प्रॉब्लम होएगी। तो आज आपको फुल इन्फॉर्मेशन देंगे। और साथ में जो फर्स्ट टाइम आया तो Jassi punjabi के चैनल को लाइक कर लो, सब्सक्राइब कर लो, जिससे न्यू न्यू इन्फॉर्मेशन मैं डेली उनके साथ शेयर करता रहूँ। फुल वीडियो देखो और एंजॉय करो। हाँ जी, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਰੀ ਪੈਣਾ ਤੇ ਛੋਟਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ। तो होपफुली ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ ਹੋ ਗਏ और अपने घर सेफ हो गए। तो सबसे पहले मैं अपडेट दे देता हूँ कनाडा के लिए, क्योंकि बहुत सारे पर्सन परेशान है कि बायोमेट्रिक कब ओपन होएगी, कब हमारा स्टिकर लगेगा, हमारे पास मेल आ गई है, मैसेज आ गई है, अब तो ट्रैवलिंग भी स्टार्ट हो चुकी है, तो बायोमेट्रिक क्यों नहीं ओपन हो रही, वीएफएस सेंटर इंडिया में क्यों नहीं ओपन हो रहे। तो बिल्कुल दो से तीन दिन के अंदर अपडेट आ जाएगी, तो वीएफएस सेंटर नवंबर में ओपन होएगे या नहीं होएगे। तो होएगे तो डेफिनेटली ये सबके लिए गुड न्यूज़ है। वन परसेंट नहीं होएगे तो मैं अभी भी आपको कह रहा हूँ कि आप पाँच छः दिन वेट कर लो तो आपको अपडेट मिल जाएगी। वन परसेंट आपको अपडेट नहीं मिल पाती तो आप दुबई के वीएफएस सेंटर को मेल करो, तो उनको आप कह सकते हो कि हमारी कंट्री में इंडिया में नहीं ओपन हुआ है, तो हमें इमरजेंसी जाना है, तो हमारी कंट्री से फ़्लाइटें स्टार्ट हो गई है बट बायोमेट्रिक नहीं स्टार्ट हुई है, तो हम आपकी कंट्री में घूमने आ रहे हैं, तो हम वहाँ जाके अपनी फ़ाइल प्रोसेस कर सकते हैं नहीं कर सकते, स्टिकर लगवा सकते नहीं लगवा सकते, या बायोमेट्रिक करवा सकते नहीं करवा सकते। तो उनको मेल करके आप फुल इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। उन्होंने बोला कि बिल्कुल आप करवा सकते हो तो डेफिनेटली आप जाओ। बाकी आपको कोई भी हेल्प की ज़रूरत है तो मैं ऑलवेज आपके लिए अवेलेबल हूँ। मेरे व्हाट्सअप नंबर पे आप मेरे को मैसेज कर देना।
और साथ में नेक्स्ट बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के लिए तो बिल्कुल visitor visa sub class 16 family visa visitor visa start हो चुके हैं बट उसके लिए आपको स्पॉन्सरशिप चाहिए। आपका कोई भी फैमिली मेंबर या फ्रेंड या कोई भी रिलेटिव ऑस्ट्रेलिया में रहता है, वो आपको स्पॉन्सर कर रहा है तो वीज़ा आप अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन इसकी फ़ाइल प्रोसेस हो रही है, इसके लिए आपको कोई बायोमेट्रिक कराने की ज़रूरत नहीं है। तो एक साल का ये मल्टीपल एंट्री वीज़ा दे रहा है, किसी को सिक्स मंथ का दे रहा है, किसी को दो साल या चार साल, पाँच साल का भी दे रहा है। तो डिपेंड्स ऑफ़ योर प्रोफ़ाइल, जैसी आपकी प्रोफ़ाइल है वैसे आपको वीज़ा मिल जाएगा। और बाकी यूएसए वालों के लिए बता देता हूँ कि कौन कौन सी कैटेगरी एक्सेप्ट हो रही है इस टाइम, क्योंकि बहुत सारे पर्सन परेशान थे कि हमारी कैटेगरी एक्सेप्ट हो रही है नहीं हो रही है। टूरिस्ट वीज़ा की बात करें, स्पाउस वीज़ा, स्टूडेंट वीज़ा या वर्क वीज़ा, तो आपको मैं बता रहा तो आपने B one B two visa लगवाना है, एफ वन वीज़ा लगवाना है, या एच फोर वीज़ा लगाना है या एल टू वीज़ा लगवाना है। ये कैटेगरी में आप आते हो तो ऑनलाइन इसकी अपॉइंटमेंट मिल रही है, तो अपॉइंटमेंट आप ले सकते हो। किसी को मार्च की मिल रही है, किसी को दिसंबर की मिल रही है, किसी को जनवरी फरवरी, सबको अलग अलग अपॉइंटमेंट मिल रही है। तो उसके लिए आप अपनी पूरी प्रोफाइल अपलोड करो और अपॉइंटमेंट चेक करो कब की मिल रही है। और बाकी यूएई के लिए मैं बता देता हूँ, इस टाइम सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है, सक्सेस रेट आ रहा है, ऑलमोस्ट सबके वीज़े लग रहे हैं। और यूएई से आप कोई दूसरी कंट्री में जाना चाहो तो आप जा सकते हो। तो उसके लिए आपको यूएई का ट्रांजिट वीज़े की ज़रूरत पड़ेगी, या आप दुबई में भी घूम के जाना चाहते हो, आप प्लान कर रहे हो कि बिल्कुल मेरी दुबई की भी स्टैम्प लग जाएगी, और जैसे मैं सर्बिया जाना चाहता हूँ या यूक्रेन जाना चाहते हो, अरमानिया जाना चाहता हूँ या यूरोप जाना चाहता हूँ या यूके जाना चाहता हूँ, तो मैं वाया दुबई से भी जाऊँगा तो मेरे को प्लस पॉइंट मिलेगा। मैंने कनाडा का वीज़ा अप्लाई करना है, यूएसए का करना है, ऑस्ट्रेलिया का करना है, यूरोप का करना है, आपको कोई भी बड़ी कंट्री का वीज़ा अप्लाई करना है, आप अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनाना चाहते हो तो यूएई सिस्टम सबसे बेस्ट है। और वहाँ पे होटल कैटेगरी की बात करें, 500 से लेके 5000 के बीच में होटल कैटेगरी है। आपका बजट नहीं है 5000 तो आप 500 का हॉस्टल ले लो, दो से तीन दिन की प्लान बना लो, पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये आपका होटल का खर्चा आएगा। फिफ्टीन थाउजेंड से लेके ट्वेंटी थाउजेंड तक आपको फ़्लाइट मिल रही है आने जाने की। आप किसी भी सिटी से लेते हो इस टाइम फ़्लाइटें भी बहुत ज़्यादा चीपेस्ट आ रही है और बहुत सारी फ़्लाइटें चल रही है। और बाकी जाने के लिए आपका कोविड नाइन्टीन का टेस्ट होगा और जब आप इंडिया आओगे तो होम आइसोलेशन हो जाएगा सेवन डेज, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। बहुत सारे पर्सन जा रहे हैं, मेरे बहुत सारे क्लाइंट जा रहे हैं, तो मैं उसकी कुछ पिक्चर्स भी आपके साथ शेयर करूंगा। और बाकी ट्रांजिट वीज़ा के लिए, फ़्लाइट के लिए या प्लस दुबई के लिए वीज़े के लिए आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मेरे को व्हाट्सअप पे मैसेज ड्रॉप कर देना देना। बाकी वहाँ पे आप जॉब सर्च करने भी जाना चाहते हो तो उसका भी वीज़ा होता है, वो कैसे होता है तो फुल मैं इन्फॉर्मेशन आपको बताऊँगा। वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी तो आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर देना, मैं आपको अपडेट दे दूँगा। और चाइना वालों के लिए बता देता हूँ, business visa M category already open है न्यू दिल्ली में, तो चाइना आपने जाना चाहते हो इस कैटेगरी में आप आते हो तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो।
और साथ में बांग्लादेश वालों के लिए तो मैंने अपडेट आपको दे ही दी थी पिछली वीडियो में, बिजनेस वीज़ा उसका ऑलरेडी चल रहा है, Bangladesh can will be applied, तो बांग्लादेश वाले अप्लाई कर सकते हैं, बिजनेस वीज़ा उसका ऑलरेडी चल रहा है। इंडिया आना चाहते हैं, वीएफएस सेंटर उनके यहाँ नहीं खुले हैं तो आप इंडिया आके भी अप्लाई करना चाहते हो, तो क्योंकि बहुत सारे पर्सन पहले लॉकडाउन से पहले आते थे, क्योंकि उनकी कंट्री में एम्बेसी नहीं थी, तो इंडिया में ऑलमोस्ट हर कंट्री की एम्बेसी है, तो उनको प्लस पॉइंट होता था। बाकी मलेशिया वालों के लिए बता रहे तो मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद में सिंगल एंट्री वीज़ा स्टार्टेड है, बट वीक में वन से टू डेज वो चल रहा है। उसके लिए आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मलेशिया वीएफएस सेंटर के कस्टमर केयर में कॉल करके आप कंफर्म कर सकते हो कि उनकी लिमिटेड कैटेगरी वीज़ा चल रहा है, बट उसके लिए अभी फ़्लाइटें नहीं है, तो आपको उसके लिए फ़्लाइट चाहिए। आप वहाँ के पीआरओ या सिटीजनशिप हो तो तब आप जा सकते हो, उसके लिए चार्टेड प्लेन चल रही है, या सिंगापुर से भी आप जा सकते हो, क्योंकि सिंगापुर के लिए तो ऑलरेडी फ्लाइटें चली रही है लिमिटेड कैटेगरी में। बाकी इजिप्ट वालों के लिए बता रहे हो, जिन्होंने अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनानी है, स्टिकर वीज़ा देता है, तो इसने अपनी दिल्ली और मुंबई में वीएफएस सेंटर ओपन कर दिया है, तो इसके लिए आपको अपनी फाइल लगानी है। बट एम्बेसी ने एक चीज़ कंफर्मेशन करी है कि कंफर्म एयर टिकट होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप डमी लगा दोगे। और साथ में आपको बिजनेस वीज़ा अप्लाई करना है, टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करना है, वर्क वीज़ा, स्टूडेंट वीज़ा, कोई भी कैटेगरी वीज़ा आपको अप्लाई करना है इजिप्ट के लिए, तो आप एलिजिबल हो। उनके कस्टमर केयर में कॉल कर सकते हो। आप तुर्की का वीज़ा आपके पास आ रखा है या ब्राज़ील का वीज़ा आपके पास आ रखा है, तो आप इजिप्ट भी जाना चाहते हो तो बिल्कुल आपके लिए प्लस पॉइंट है। और नेक्स्ट बात करेंगे तुर्की के लिए, क्योंकि ऑलमोस्ट तुर्की के लिए सबसे ज़्यादा सक्सेस रेट आ रहा है, इतने सारे वीज़े आ रहे हैं गाइस, बहुत सारे वीज़े तो ऑलरेडी मैंने लगा दिया है। और आप ट्रैवल हिस्ट्री नहीं भी हो या एक कंट्री में आप ट्रैवल हिस्ट्री बना रखी है, आप तुर्की के लिए फाइल अप्लाई कर रहे हो, बट डॉक्यूमेंटेशन जेन्युइन लगाना, तो डेफिनेटली वीज़ा आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और बाकी मुंबई, हैदराबाद, दिल्ली में ऑल कैटेगरीज की स्टार्ट है, तो आपने अप्लाई करना तो कर सकते हो। और बाकी नेपाल में भी ओपन है, बांग्लादेश में भी ओपन है, और तुर्की में भी आप टीआरसी अप्लाई करना चाहते हो तो आप वहाँ जाके भी कर सकते हो, और थ्री मंथ में आपको वहाँ पे टीआरसी मिल जाती है। तो उसके लिए गूगल में जाके फुल इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट कर लेना, या आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे को व्हाट्सअप कर देना। बाकी नेक्स्ट बात करेंगे ताइवान के लिए, तो लॉन्ग कैटेगरी उन्होंने फाइनली शुरुआत कर दी है इंडिया में, और खाली वीक में ट्यूसडेज की वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर ओपन है, वो भी दिल्ली में, ओनली ट्यूसडे। और आपने ताइवान का वीज़ा लगवाना है तो ट्यूसडे की अपॉइंटमेंट आप ले सकते हो, वीक में वन डे अपॉइंटमेंट मिलेगी। और थोड़ा आयरलैंड के बारे में बता देता हूँ, long category D category almost उनकी हर सिटी में चल रही है, तो आपने आयरलैंड के लिए अप्लाई करना है, आपने वहाँ पे फैमिली वीज़ा अप्लाई करना है, स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना है या वर्क वीज़ा अप्लाई करना है, तो बिल्कुल आप कर सकते हो। ऑलमोस्ट हर सिटी में इसने अपनी एप्लीकेशन लेना स्टार्ट कर दिया है। और साथ में साउथ कोरिया का थोड़ा सा बता देता हूँ कि अभी टूरिस्ट वीज़ा इसका नहीं खुला, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि टूरिस्ट वीज़ा इसका कब खुलेगा। जैसे इसकी कोई इन्फॉर्मेशन आएगी तो डेफिनेटली मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो साउथ कोरिया का भी work visa, student visa already चल रहा है, दिल्ली से चल रहा है और मुंबई से चल रहा है।
और मालदीव के लिए बता रहे तो वीज़ा ऑन अराइवल है, आपने मालदीव जाना, अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनानी है तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट जा सकते हो। इसकी फ़्लाइटें भी बहुत सारी ऑपरेट कर रहे हैं, इंडिगो कर रहा है और एयर इंडिया ऑपरेट कर रहा है, बट इसकी फ़्लाइट थोड़ी सी एक्सपेंसिव आने जाने की ऑलमोस्ट 25 से 30,000 के बीच में फ़्लाइट मिलेगी, बट ये बहुत औसम है गाइज। तो आप हनीमून अपना प्लान कर रहे हो या फैमिली ट्रिप प्लान कर रहे हो या सोलो भी प्लान कर रहे हो, बट वहाँ पे आपको 14 डेज क्वारंटीन होना पड़ेगा, ये अभी माइनस पॉइंट है। दुबई में आपका ये प्लस पॉइंट हो जाता है, वहाँ पे आप 2 से 3 दिन में घूम के भी आ सकते हो। अब अभी मालदीव 14 डेज क्वारंटीन करा, वो बहुत एक्सपेंसिव पड़ जाएगा, तो आप थोड़ा सा वेट कर लो, जैसे ही वो क्वारंटीन खत्म करेगा तो मालदीव आप प्लान कर सकते हो। और साथ में श्रीलंका खोलता है तो श्रीलंका भी इसके साथ प्लस पॉइंट हो जाएगा। और अरमानिया के लिए बता देता हूँ, ई वीज़ा प्रोसेसिंग हो रहा है इसका कि ऑल कैटेगरी स्टार्ट है, तो अरमानिया आपने अप्लाई करना, अरमानिया जाना चाहते हो तो बिल्कुल दुबई से इसके लिए सारी फ़्लाइटें जा रही है और काफ़ी चीपेस्ट फ़्लाइट है। एमिरेट्स की बात करें, फ्लाई दुबई की बात करें तो अरमानिया बहुत सारी फ़्लाइटें जा रही है। और बाकी यूके के लिए बता देता हूँ, 3 मंथ से ऊपर हो गया है, तो इसने अपनी वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर बंद नहीं करे है, तो ऑलमोस्ट रेगुलर इसने स्टार्ट करे और फ़्लाइटें भी इसकी ऑलरेडी स्टार्टेड है। तो सबसे ज़्यादा इस टाइम प्लस पॉइंट यूके वालों के लिए हो रहा है, जिन्होंने यूके जाना है घूमने के लिए, तो उसके लिए फ़्लाइटें भी स्टार्ट है और आपकी एप्लीकेशन सेंटर भी स्टार्ट है। इंडिया में बहुत सारी सिटी में एक्सेप्ट कर रहा है। बाकी जैसे जलंधर की बात करें, चंडीगढ़ की बात करें, दिल्ली, बेंगलोर, मुंबई, हैदराबाद, आप यूके जाना चाहते हो तो आपके लिए प्लस पॉइंट है, क्योंकि वीज़ा सक्सेस रेट भी काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। लॉकडाउन से पहले की बात करें तब इतने अच्छे नहीं आ रहे थे, बट अभी क्या यूके के लिए रेगुलर फ्लाइटें चल रही है, डेली बेस में फ़्लाइटें चल रही है, ऑलमोस्ट हर कैटेगरी का पर्सन जा रहा है, तो इसके सक्सेस रेट भी काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। बाकी बहरीन के लिए भी बता रहे तो इसकी वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर स्टार्ट हो चुकी है इंडिया में, तो आप बहरीन का वीज़ा लगवाना चाहते हो तो बिल्कुल आप लगवा सकते हो। और बाकी यूक्रेन वालों के लिए बता देता हूँ, बीच में उन्होंने वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर ओपन करे थे, आप स्टिकर वीज़ा की बात करें, ई वीज़ा की बात करें तो बीच में उन्होंने बंद कर दिए थे क्योंकि इनकी एम्बेसी शिफ्ट हो रही थी। तो बिल्कुल अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यूक्रेन के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई कर सकते हो। ई वीज़ा की बात करें या स्टिकर वीज़ा की बात करें तो आप नवंबर मंथ में अपनी फ़ाइल प्रोसेस कर सकते हो। इसकी दिल्ली में और बहुत सारी सिटी में फ़ाइल अपनी प्रोसेस करना स्टार्ट कर दिया है। ऑल कैटेगरी की बात करें, स्टूडेंट वीज़ा, वर्क वीज़ा या स्पाउस वीज़ा या फैमिली वीज़ा, तो कोई भी कैटेगरी का वीज़ा हो तो बिल्कुल वो प्रोसेस हो रहा है। और साथ में नाइजीरिया वालों के लिए खुशखबरी है क्योंकि बहुत सारे पर्सन वेट कर रहे थे कि नाइजीरिया के लिए फ़्लाइटें कब चलेगी, तो नाइजीरिया की फ़्लाइट हमें देखने को मिलेगी और इसके visa application centre all category start हो चुकी है। तो आपने नाइजीरिया जाना है तो बिल्कुल आप जा सकते हो। और साथ में साउथ अफ्रीका वालों के लिए भी थोड़ा सा मैं अपडेट दे देता हूँ कि लॉन्ग कैटेगरी तो इसकी चल ही रही है कुछ सिटीज़ में इंडिया में, और साथ में उन्होंने शॉर्ट स्टे कैटेगरी भी स्टार्ट कर दिया, बट लिमिटेड है, वीक में 1 से 2 डेज चल रही है।
और साथ में आपको डी कैटेगरी शेनिकन कंट्री के लिए बता देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे पर्सन अभी वेट करेगी शेनिकन कंट्री चल रही है या नहीं चल रही। डी कैटेगरी चल रही है गाइज, अभी शॉर्ट स्टे कैटेगरी स्टार्ट नहीं हुई है, सी कैटेगरी स्टार्ट नहीं हुई है, नेपाल में हो गई है और बांग्लादेश और इंडिया में अभी नहीं हुई है और साथ में पाकिस्तान में भी नहीं हुई है। बाकी दुबई में भी दो से तीन कंट्री ने शुरुआत कर दी है। तो आने वाले टाइम पे हमें देखने को मिलेगा इंडिया में जैसी शुरुआत होगी बिल्कुल पाकिस्तान और बांग्लादेश में तो डेफिनेटली हो ही जाएगी। बाकी हंगरी का डी कैटेगरी वीज़ा चल रहा है, चेक रिपब्लिक का डी कैटेगरी वीज़ा चल रहा है, ऑस्ट्रिया का, German, Norway, France, Belgium, Netherland, Luxembourg, Portugal और प्लस पोलैंड और इटली, इस सब के डी कैटेगरी वीज़ा चल रहे हैं। वर्क वीज़ा की बात करें, स्टूडेंट की बात करें, फैमिली यूनियन की बात करें तो बिल्कुल बहुत सारी सिटीज़ में इसने शुरुआत कर दी, अपनी एप्लीकेशन लेना एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दिया है। बाकी इटली वाले के लिए थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि पंजाब वाले बहुत परेशान है, तो हो सकता है मंडे से फैमिली यूनियन की एप्लीकेशन लेना एक्सेप्ट कर दे। और पुर्तगाल के लिए बता रहे तो मुंबई में ऑलरेडी चल रही है, तो आने वाले फाइव टू टेन डेज़ के बीच में हो सकता है वो दिल्ली में शुरुआत कर दे, क्योंकि दिल्ली में कोविड नाइन्टीन के केसेस अब कम हो चुके हैं, तो दिल्ली में शुरुआत करेगी। पंजाब वाले वाले दिल्ली आके अपनी फाइल प्रोसेस कर सकते हो। और बाकी डॉक्यूमेंटेशन रिगार्डिंग या आपको वीज़ा रिगार्डिंग या कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, क्योंकि ब्राज़ील का वीज़ा सक्सेस रेट सबसे अच्छा आ रहा है और बाकी तुर्की का भी बहुत अच्छा आ रहा है। इस टाइम जिस कंट्री के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, आपके डॉक्यूमेंटेशन अच्छे हैं तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हो। और बाकी आपको कोई भी हेल्प की ज़रूरत है तो डेफिनेटली मैं ऑलवेज अवेलेबल हूँ। अभी के लिए दो मेरे को इजाज़त, और मेरे चैनल को लाइक करके जाना, सब्सक्राइब कर देना और बेल बटन को ज़रूर क्लिक कर देना, जिससे न्यू न्यू इन्फॉर्मेशन मैं डेली आपके साथ शेयर करता रहूँ। आपका अपना Jassi punjabi, सत श्री अकाल।